नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही गुड लिविंग चैनल पे और भाई वीडियो की शुरुआत सुंदर सुंदर मॉर्निंग ग्लोरी के फूल के साथ। और बिल्कुल दोस्तों, जैसा कि बहुत सारे कमेंट आ रहे थे जो हमारे नए नए व्यूअर्स हैं, तो उनको ये जानना था कि ऐसे कौन से प्लांट हैं जो कि परमानेंट हैं और हम एक बार नर्सरी से लेके आए, उनको लगाएँ और उनको कटिंग से भी लगा सकें। तो ऐसे आप प्लांट बताओ। तो भाई सबसे पहले जो मेरा फेवरेट प्लांट है वो है हिबिस्कस का। वो इसलिए है क्योंकि इसके आप इतने सारे प्लांट बना सकते हो कटिंग लगा लगा के। और दूसरा दोस्तों, इसका फूल भी इतने बड़े साइज का आता है, बिल्कुल garden की अट्रैक्शन होता है वो। और आजकल तो नर्सरी में आपको बहुत सारी वैरायटी मिल जाएगी हिबिस्कस की, देसी से लेके और हाइब्रिड तक। तो आप वो देखो, वेरीगेटेड भी आती है इसमें, तो वो आप देख लेना और लगाना दोस्तों मैंने सिखा रखा है। सेकंड प्लांट है दोस्तों आपका चांदनी का। चांदनी के फूल भले ही छोटे होते हैं, लेकिन जो इसके प्लांट की ब्यूटी है ना, अगर आपने कहीं भी रखा हुआ हो यो, ये प्लांट, चाहे गमले में लगा रखा हो चाहे क्यारी में लगा रखा हो, ये बहुत सुंदर लगते हैं। और इसके जो प्लांट की शेप आती है ना, वो बहुत खूबसूरत आती है, जो कि garden में बहुत सुंदर लगती है। और नेक्स्ट भी मेरे फेवरेट plants में से है इसके गोरी चोरी के प्लांट, जिसको कि टिकोमा स्टेंस बोल देते हैं, येलो बेल्स फ्लावरिंग प्लांट भी बोल देते हैं कॉमन इंग्लिश में। तो ये भी दोस्तों बहुत सुंदर प्लांट है। और सारे के सारे जो प्लांट मैं आपको बता रही हूँ कटिंग से लगने वाले हैं, जिसको लगानी भी नहीं आती ना कटिंग, एक बार ट्राई किया करो। देखो ट्राई करने में कोई हर्ज नहीं है। थोड़ी थोड़ी दिन में आप बार बार लगा के लगा के देखा करो कि उगी नहीं उगी, दस पंद्रह दिन का वेट करके। इससे क्या होगा, आपका हाथ भी साफ होगा और दूसरा दोस्तों आपका gardening का जो शौक है ना वो और ज्यादा बढ़ेगा जब आपकी कटिंग चलने लगेगी। और नेक्स्ट है भाई आपका प्लांट जो कि छोटे पोट्स में भी बहुत अच्छे से चलता है और हैंगिंग बास्केट में भी, लेंटाना के प्लांट, इसमें भी आपको बहुत सारी शेड्स मिल जाएंगी। इस टाइम नर्सरी में इसके बहुत सारे प्लांट आपको देखने को मिलेंगे। और फूल तो देखो जैसे घर में आ रहे हैं, नर्सरी में भी आ रहे होंगे, आपके पास एक कलर चॉइस भी हो जाएगी इसकी। तो ये भी दोस्तों बहुत सुंदर प्लांट है। इनको आप छोटे गमलों में, बालकनीज में या हैंगिंग बास्केट में भी डेकोरेशन के लिए लगा सकते हो। तो ये भी बहुत अच्छे लगते हैं बालकनी में लटकते हुए और इस तरह से फूलों के गुच्छे नीचे गिरते हुए। और जब फूल भी नहीं आ रहे होते ना, तब भी इसका प्लांट बहुत सुंदर बनता है, एक हेज सी बना लेता है चारों तरफ टोकरी के। और नेक्स्ट प्लांट है भाई आपके सुंदर रूपा के प्लांट, इसको भी बड़े आराम से आप कटिंग से उगा सकते हो। इसको जेट्रोफा बोलते हैं। देखो ये मैं इतना ऊंचा हो गया अभी, ये मेरे को नीचे करके दिखाना पड़ रहा है आपको। और बिल्कुल इसकी कटाई छटाई मैंने कर दी थी। और ये देखो कितना अच्छा लग रहा है। और जैसा कि मैं बता रही हूँ, परसों तरसों खूब बरसात हुई और ये देखो सारे प्लांट कितने सुंदर लग रहे हैं बारिश में नहा धो के। तो ये जेट्रोफा का सुंदर रूपा का प्लांट भी बहुत सुंदर है।
और भाई outdoor शेड के लिए चाहे इसमें फूल नहीं आते, लेकिन दोस्तों एरोकेरिया के प्लांट बहुत सुंदर लगते हैं। आप इसको ज़रूर नर्सरी से लाएँ, लगाएँ, गमले में बहुत अच्छे चलते हैं। और ये देखो मेरा भी गमले में चला हुआ है ये, और कई बार तो इसको बंदर भी तोड़ के जा चुके हैं, लेकिन फिर भी ये बहुत सुंदर लगते हैं। garden की अट्रैक्शन है आपके एरोकेरिया के प्लांट भी, जिसको क्रिसमस ट्री बोलते हैं। नेक्स्ट है आपके पास ये बोगनविला की बेल। इसमें बहुत सारी वेरिएशंस आपको मिल जाएँगी, कई वाइन वाली होती हैं, कई इस तरह से होती हैं, जिनके टिप पे ना फूलों के गुच्छे से बनते हैं। और सारी की सारी वैरायटी दोस्तों आप कटिंग से लगा सकते हो। मैंने बहुत बार कटिंग लगाना इसकी सिखा रखा है और ये परफेक्ट मौसम है किसी भी पौधे की कटिंग लगाने का। मार्च अप्रैल तक आपके प्लांट आराम से तैयार हो जाएँगे, मौसम बिल्कुल परफेक्ट है इनके चलने के लिए। तो ये सब जितने आप देख रहे हो सब कटिंग से तैयार हुए हुए प्लांट है। और नेक्स्ट अभी सबका फेवरेट प्लांट इग्जोरा का प्लांट, ये इसलिए भी फेवरेट है क्योंकि ये गुच्छों में फ्लावरिंग करता है। और दूसरा दोस्तों इस पे पोलिनेटर्स भी बहुत अट्रैक्ट होती हैं, तितलियाँ, भंवरे, छोटी छोटी चिड़िया इस पे खेलती रहती हैं। तो ये भी बहुत सुंदर प्लांट है। इसकी ड्वार्फ वैरायटी भी होती है और ये एक सिंपल वैरायटी भी होती है, तो वो आप देख लेना आपने कौन सी लगानी है। और नेक्स्ट है भाई आपका बिल्कुल आम सा प्लांट, लेकिन इसके फूल अगर आपके garden में नहीं है तो बिल्कुल खूबसूरती आधी है। ये है हमारे sadabhaar के प्लांट। sadabhaar मतलब सदा ही बहार है ये, सर्दी गर्मी हमेशा इस पे फूल आते रहेंगे। नेक्स्ट है भैया आपकी एस्पेरेगस की जो ये फर्न टाइप से है, तो इसमें दोस्तों बेल वाइन वाली भी आती है और इस तरह से भी आती है फर्न टाइप से। तो ये भी बहुत सुंदर प्लांट है, अगर आप हैंगिंग बास्केट में लगा रहे हैं तो इस तरीके से लगा लें। और अगर आपने कोई ग्रीन एरिया कवर करना है या कोई पाइप वगैरह कवर करना है अपना, या कोई ऐसे एरिया कवर करना है, तो आप फिर वो वाइन वाली वैरायटी लगा सकते हो। और नेक्स्ट है भैया आपके बहुत सुंदर प्लांट जो कि बड़े रफ एंड टफ है, कितनी गर्मी हो बर्दाश्त कर लेंगे और खूब फूल देंगे आपको। तो ये दोनों वैरायटी है आपकी, एक तो हाइब्रिड वैरायटी है और एक है भैया आपकी ये देसी वैरायटी। ये फर्क देख लो, ये दोनों साथ साथ से ही लगे हुए हैं और दोनों ही मैंने कटिंग से लगाए थे और खूब अच्छे चल रहे हैं गमलों में ये। इसको बड़े आराम से कटिंग से लगा सकते हो, कोई बिगिनर भी हो ना वो भी इनकी कटिंग लगा सकता है, बिल्कुल भी इसकी कटिंग खराब नहीं होती। और ये देखो इस पे सीड पोड भी बनने शुरू हो गए हैं, इसके अंदर इसके सीड हैं। वैसे कटिंग से बड़े आराम से चल जाते हैं ये। तो कनेर के प्लांट भी दोस्तों, ओलियंडर जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, ये भी बहुत सुंदर प्लांट है। और आते हैं भाई रफ एंड टफ प्लांट की कैटेगरी में आते हैं आपके शोकेस से वाले प्लांट, जो कि सुकुलेंट की वैरायटी है, बेबी सन रोज।
और सुकुलेंट में दोस्तों बेबी सनरोज ही नहीं, बहुत सारी वैरायटी आपको नर्सरी में मिल जाएंगी। और इनको दोस्तों अगर आपके इधर उधर लगे भी हुए हैं तो आप कटिंग से बिल्कुल आराम से लगा सकते हो। मैंने बहुत बार इनकी कटिंग लगानी सिखा रखी है, बहुत आराम से लग जाती है इसकी कटिंग। तो बेबी सनरोज भी दोस्तों बहुत सुंदर प्लांट है, हैंगिंग बास्केट में लगे बहुत सुंदर लगते हैं ये। या आपके डेकोरेशन के लिए कोई भी छोटे प्लांटर्स रखे हैं आपने इधर उधर साइड में रख रखे हैं तो भी ये बहुत सुंदर प्लांट लगते हैं, इसको भी आपको जरूर लगाना चाहिए। और बिल्कुल छोटे छोटे से फूल आते हैं इसमें, तो बहुत अच्छे लगते हैं ये भी। और नेक्स्ट है भाई मेरे फेवरेट मैक्सिकन पेटूनिया। ये फेवरेट इसलिए भी हैं, बहुत जल्दी से उग जाते हैं, जैसी मर्जी मैं इसकी कटिंग तोड़ के लगा दूं बड़े जल्दी प्लांट तैयार हो जाते हैं। और फूल तो भाई इसमें गर्मी सर्दी आती ही रहती हैं। तो इसमें भी आपको बहुत वेरिएशन मिल जाएगी। एक तो अपनी सिंपल वाली वैरायटी है जो बहुत लंबी जाती है, लेकिन ये है इसकी हाइब्रिड वैरायटी, इसमें भी आपको तीन चार कलर मिल जाएंगे, वो आप देख लेना। अगर इधर उधर लगे हुए हैं तो मैंने कटिंग से इसको लगाना सिखा रखा है, ये भी बेस्ट प्लांट है आपके। और नेक्स्ट अभी ये इधर लगे हुए हैं, दो चार इकट्ठे ही देख लो आप। ये है क्रोटोन्स और कोलियस, ये भी आपको जरूर लगाने चाहिए। outdoor शेडी एरिया में खूब अच्छे चलते हैं ये, हल्की फुल्की धूप में भी खूब अच्छे चलते हैं, खूब अच्छे इनके कलर निकल के आते हैं। तो बिल्कुल अगर आप ऐसी जगह इसको रखते हो जहाँ छनी हुई सी धूप आती है तो इसके कलर और ज्यादा निकल के आते हैं। तो क्रोटोन और कोलियस भी आप बिल्कुल लगा सकते हो, ये बहुत सुंदर लगते हैं। और ये भी दोस्तों परमानेंट प्लांट है और इसके दोस्तों पत्ते ही ऐसे होते हैं कि जो किसी फूल से कम नहीं है। और नेक्स्ट है भाई आपके <laughs> सबके जाने माने प्लांट, सबके घरों में होते हैं, बचपन से ही देखते आ रहे हैं। कुछ और हो ना हो, मनी प्लांट तो हमेशा ही रहते थे घर में, मनी प्लांट और sadabhaar. तो ये भी आपको जरूर लगाना चाहिए। साथ में इसके लगे हुए हैं रोइयो के प्लांट, वो भी आपको जरूर लगाना चाहिए। ये भी दोस्तों बड़े जल्दी गमले को फिल कर देता है और बहुत सुंदर लगते हैं इसके पत्ते, क्योंकि इसके पत्तों का कलर थोड़ा सा अलग होता है। तो मिक्स एंड मैच करके अगर आप garden में इसको लगाते हो तो बहुत अच्छे लगते हैं। कोई ज्यादा इतनी जगह भी नहीं लेते नीचे से, लेकिन ऊपर आपका जो पोट है बिल्कुल कवर कर लेंगे और बिल्कुल आपका garden बहुत हेल्दी लगेगा। क्योंकि दोस्तों जितने अच्छे प्लांट हमारे देखने में लगते हैं और जितनी अच्छी उनकी ग्रोथ होती है, उतना ही हरा भरा हमारा garden फिर दिखाई देता है। तो ये भी मेरे बेस्ट plants में से रोइयो के प्लांट, मनी प्लांट, syngonium हो गए, इस तरह के प्लांट। और भाई आजकल जो सीजन है और हमेशा रहने वाले जो हमारे पौधे हैं वो हैं कैलेंकोई के, कैलेंचू भी बोल देते हैं इसको। ये भी evergreen परमानेंट प्लांट है और सर्दियों में इनमें फ्लावरिंग होगी। वैसे आपके पौधे हमेशा बने रहेंगे। इसको भी मैंने कटिंग से लगाना सिखा रखा है। तो ये भी आपके बेस्ट house plants में से आते हैं, तो ये भी आपको जरूर लगाने चाहिए। उम्मीद है आपको ये सारे प्लांट अच्छे लगे होंगे। कमेंट करके मुझे जरूर बताना। और यहाँ तक अगर भाई वीडियो देख लिया है आपने तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, अगर नहीं किया हुआ है तो कई बार हम भूल जाते हैं, वीडियो दूसरी पे चले जाते हैं। तो इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए और जिनको gardening का शौक है उसको बनाए रखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank.